हे गाईज स्वागत आपका हमारे चैनल पर जिस पर आपको सही जानकरी सबसे पहले प्रवाइड की जाती हम बात करने वाले हैं से एक्जाम को लेके देखिया आज इसकी सुनवाई हो चुकी है और कोर्ट की तरफ से फैसला भी आ चुका है क्यों इसका एक्जाम है वो पोस् आश्ट में करवा लिए जाएंगे लेकिन अब भी यह चांस बन रहे हैं कि एक्जाम हो पोस्ट किया जा सकता है यह मैं नहीं बोल रहा यह एक बड़ा ट्विट आया है जो मैं आपको दिखाने वाड़ा हूं वह देखिया आप यह देखिये मैं आपको दो लोगों के के जो ट्विट है इन्होंने बोला कि I am waiting for official outcome not able to say anything as of now please wait for some time और यह इन्होंने अभी अभी ट्विट किया है मतलब 15 मिंट पहले इन्होंने यह ट्विट किया है और यहां पर आप देख सकते हैं और फिर से बोला है कि hopefully by late evening we can expect तो मतलब क्या चार रहा है इनके मनमी यह तो किशी को नहीं पता बाकी मां आपको और reply दिखा देता हूं इसमें क्या रखा है when can we expect the official notification in this regard only four days left for exam and still no clarity तो देखी आगे और देख लीजिए कि साथ तो बस गए working house में डालना चाहिए यह मतलब क्या है वही आप देख सकते हो कुछ ऐसा हो जो सब इस्टुडेंट के लिए beneficial हो और we know sir no good news or any relief मतलब बच्चों को यह नहीं लग रहा कि भी कुछ बड़िया उनके लिए आ सकता है कोई positive news उनके लिए आ सकती है लेकिन यह जो sir है इनको यह लग रहा है कि कोई भी मतलब positive news है वो शाम तक आ सकती है एक चीज़ मां आपको और दिखा देता हूं वह और देखे जो एड़ो करत अनुब असरी वास्ता जीन उनके ट्विट किया है वी किस यह चुट्ट ना उने बताया कि एक कोई चीज़ टूटन रहा है ए और बैक माय नेवर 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 नेच्ट दोर वस तकन तो देकन तो दू रहुस्टल दू दू ब्रेट ब्रेट लेस वी वाज़ फाइटिंग कोविट अल इस डेज हैं ही वाज फाइटिंग कोविट वर इस देज सो विद लॉक्डाउन माई विल्डिंग इस सेल्ड नौ बई दाग्रेस ऑफ गुड वी आर सेफ वाओ वी लाई पेर पर एक्जाम इनका कहने का मतलब यह है कि जिन वही आपको इतला कर दिया जाएगा